तो दोस्तो लास्ट विक के अंदर तो बहुत ही बढ़िया जो है वो हमारी टार्गेट ही हो चुके थे 220 का लेवल जो है वो हमारा लास्ट लेवल था और एक्जेट 220.80 से जो है वो नेच्रेल गैस वापस गूम चुका है तो अब आगे क्या हो सकता है उसकी चर्चा कर लेते है पहले बात कर लेते हैं सपोर्ट के ओपर सपोर्ट रहेगा 207.50 नीचे की तरब काटते है तो फिर 203 का लेवल करता है 99 फाइनल रहेगा फाइनल के नीचे रुखते है 193, 185 का लिवल देखने को मिल सकता है 185 किसी भी कारण से टूटता है संभावना कम लग रही है लेकिन अगर टूटता है तो लगबग लगबग 160 के आज पास जाने की उमीद है तो यह रही सपोर्ट के बाद दोस्तो रेजिस्टेंस की बात करते है उससे पहले छोटा सा अपडेट दे देता हूँ लास्ट विक में जैसे कि हमने वो 20 पॉइंट पकड़े थे नीचे से जो है वो तो वैसे आप भी पकड़ना चाहो आप भी सीखना चाहो मेरे ट्रेडिंग इंडिकेटर मैं नॉर्मल इंडिकेटर दोस्तो यूज नहीं करता हूँ में केंडल स्टिक और उसके साथ बहुत ही बैतर ही कुछ मेरे जो एक्सपिरियंस है जो इंडिकेटर है वो मैं यूज करता हूँ दोस्तो रेजिस्टेंस के उपर 209.50 अगर ये लेवल के उपर रुपता है एंजी तो मेरा मानना है दोस्तो शॉट से बचना चाहिए शॉट अवएड करना चाहिए क्योंकि ये लेवल के उपर जो है वो 213, 213 के उपर चलते है 217 217 का लेवल उपर की तरफ काटता है तो 222 से लेके 228 के जो लेवल है वो हमें देखने को मिल सकते है एंजी के अंदर 228 का लेवल काटा दोस्तो तो फिर वहाँ से स्टार्ट होगा 240, 265, 290 और 325 ये जो लेवल मैंने अभी आपको बताए ये लेवल आप जो है वो नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि किसी भी वक्त जो है वो एंजी की किस्मत जो है वो बदल सकती है तो ये रहे दोस्तो नेक्स्ट विक के लिए लेवल वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें कमेंड में लिखते जाए दोस्तो जगाने वाले लेवल आपको फाइदा होता हो तो वो भी लिखिए और अपना ट्रेड करो दोस्तो उससे पहले आप जो है वो अपने एडवाजर की सला एक बार जरूर ले लीजेगा वीडियो सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद